नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ElectricalEngg In Hindi में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बेसिक ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट फोर। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए चित्र में समान प्रतिरोध वाले चार परिपथ जुड़े हुए हैं, इनमें से कौन सा परिपथ सबसे कम धारा प्राप्त करेगा? ठीक है, यानी सबसे कम करंट जो है किसमें फ्लो करेगा, ये हमको पता करना है। तो देखिए, सबसे कम करंट किसमें फ्लो करेगा, जिसका जो रेसिस्टेंस है सबसे ज़्यादा होगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। जिसका रेसिस्टेंस सबसे ज़्यादा होगा उसमें फ्लो करने वाला करंट सबसे कम होगा और सभी प्रतिरोध जो है समान है। मतलब पहला वाला जो है उसमें आर है और बी वाला जो ऑप्शन है उसमें दो पैरेलल में जुड़े हुए हैं, यानी आर और आर पैरेलल में जुड़े हैं, यानी उनका इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, आर बाई टू। और सी वाले में जो है दो पैरेलल जुड़े हैं, एक सीरीज में जुड़ा है, यानी R by two plus R मतलब थ्री आर बाई टू। ठीक है, और इसका इक्विवेलेंट निकालेंगे तो ये आएगा वन पॉइंट फाइव आर। ठीक है, चौथा हमारा है आर प्लस आर यानी टू आर। तो आप देख रहे हैं सब चौथे ऑप्शन में जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो टू आर है और बाकी सब में जो है इसमें कम है, यानी उस जो चौथा वाला ऑप्शन है उसमें जो करंट फ्लो करेगा वो सबसे कम करेगा। क्यों सबसे कम करेगा? क्योंकि उसके रेसिस्टेंस की वैल्यू सबसे ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दस ओम, बारह ओम और चौबीस ओम के तीन प्रतिरोध ढाई सौ वोल्ट सप्लाई से समांतर जुड़े हैं, प्रत्येक प्रतिरोध पर विभवांतर का मान होगा। तो देखिए, हमने ये बताया हुआ है, जब कोई भी प्रतिरोध या सर्किट जो है, प्रतिरोध जो है पैरेलल में लगे हैं तो उनमें जो क्या होगा, वो वोल्टेज जो होगा वो बराबर होगा। ठीक है, जब कोई प्रतिरोध जो है सीरीज में लगे होते हैं तो उनमें फ्लो करने वाला करंट जो होता है वो समान होता है। जब पैरेलल में जुड़े होते हैं तो वोल्टेज समान होता है, यानी विभवांतर समान होता है। तो प्रत्येक प्रतिरोध पर विभवांतर क्या होगा, वो होगा समान। तो हमारा आंसर क्या होगा, ए वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चित्र में दर्शाए गए परिपथ का मिश्रित प्रतिरोध होगा। मिश्रित प्रतिरोध कहने का मतलब है इक्विवेलेंट प्रतिरोध या रिजल्टेंट प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए, पहला जो है आठ ओम और आठ ओम ये दोनों पैरेलल में हैं तो उनका इक्विवेलेंट निकल जाएगा क्या, सीधे जो बड़ा वाला रेजिस्टेंस, बड़ा वाला मतलब कहने का मतलब है इसमें कोई बड़ा छोटा नहीं है, जब समान रेजिस्टेंस हो तो उसमें से एक रेसिस्टेंस को कोई भी ले लीजिए, आठ ओम है और कितना रेसिस्टेंस कनेक्ट है तो दो ओम, सीधे बस दो से भाग दे दीजिए तो हमारा चार ओम आ जाएगा। मतलब पहला जो दो पैरेलल में आठ और आठ ओम लगे हैं उनका इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, चार ओम हो जाएगा। इसी तरह नौ नौ ओम के तीन रेजिस्टेंस लगे हैं तो नौ बटे तीन मतलब इसका इक्विवेलेंट आ जाएगा तीन ओम। तो पहला जो चार ओम है और ये जो तीन ओम है ये दोनों किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। और सीरीज में क्या होता है, R one plus R two यानी चार प्लस तीन सात ओम हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये आंसर कौन सा होगा, तीसरा वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाए गए परिपथ का मिश्रित प्रतिरोध होगा। तो इसमें भी मिश्रित प्रतिरोध पूछा गया है, यानी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा गया है। तो देखिए जो समान रेजिस्टेंस अगर पैरेलल में कनेक्ट हो तो उसमें क्या करते हैं, जो समान रेजिस्टेंस है उसमें जितना रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं उन्हीं से भाग दे दिया जाता है। तो देखिए जो दूसरा वाला सर्किट है, दूसरा वाला चार ओम जो है उसमें चार जगह पैरेलल में कनेक्ट हैं, ठीक है। तो उसमें चार ओम को केवल चार से डिवाइड कर देंगे तो हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या बनेगा, वन ओम, ठीक है। और जो पहला ए और बी वाला जो दिया है उसको कैसे निकालेंगे, उसको निकालेंगे पैरेलल वाले फार्मूले से। पैरेलल वाला, पैरेलल वाला फार्मूला होता है R one into R two divided by R one plus R two, यानी चार गुणे छः डिवाइडेड बाई चार प्लस छः। तो ऐसे करेंगे तो चौबीस बटे दस आएगा, मतलब टू पॉइंट फोर आएगा। अब ये जो टू पॉइंट फोर है और नीचे जो दिया है वन पॉइंट सिक्स, अगर इसको हम जोड़ेंगे तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा चार ओम, ठीक है। और चार ओम और जो पहला जो, जो चार रेजिस्टेंस चार ओम के पैरेलल में कनेक्ट थे उनका इक्विवेलेंट एक ओम जो आया था, ये दोनों सीरीज में हो जाएंगे तो हमारा टोटल क्या हो जाएगा, पाँच ओम। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विद्युत आवेश की इकाई है, यानी चार्ज का यूनिट क्या होता है। तो ये चार्ज का यूनिट सबको पता है, चार्ज का यूनिट क्या होता है, कूलाम होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला, कूलाम। अब वोल्ट जो है वोल्टेज की यूनिट होती है और एम्पियर जो है करंट का यूनिट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चित्र में वोल्ट मीटर दो की रीडिंग क्या होगी। चित्र दिया गया है, इसमें वोल्ट मीटर की रीडिंग क्या होगी हमसे पूछा है। तो देखिए ढाई सौ वोल्ट जो है सप्लाई वोल्टेज है और अगर रेजिस्टेंस देखें तो सौ सौ ओम के दोनों रेजिस्टेंस हैं, मतलब जो है रेजिस्टेंस के क्रॉस जो है वोल्टेज जो है डायरेक्टली डिवाइड होता है, मतलब जो है रेजिस्टेंस अगर चूंकि इसमें दोनों बराबर हैं इसलिए वोल्टेज जो है आधा आधा डिवाइड हो जाएगा, मतलब एक सौ पच्चीस वोल्ट जो है एक सौ ओम के रेजिस्टेंस के क्रॉस जो है रहेगा और प-, एक जो है प-, एक सौ पच्चीस वोल्ट दूसरे वाले सौ ओम के रेजिस्टेंस के एक क्रॉस होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, बी वाला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चित्र में नंबर चार की रीडिंग क्या होगी? ठीक है, तो देखिए इसको कैसे निकालेंगे। तो पहला जो है दो दो रेजिस्टेंस पैरेलल में जुड़े हुए हैं तो इनका इक्विवेलेंट कैसे निकाला जाता है। तो देखिए इसको आठ त्रिक का चौबीस होता है, तो हमने बताया हुआ है ये तीन गुना है, बस एक अपने पास से बढ़ा देंगे, मतलब चार से डिवाइड करेंगे। किसको डिवाइड करेंगे? जो दोनों में बड़ा होगा, मतलब चौबीस को अगर हम चार से डिवाइड करेंगे तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा, छः ओम। ठीक है, और चौ हमको निकालना क्या है, करंट निकालना है। तो करंट क्या होता है, V by are. भी हमारा कितना दिया है, चौबीस, और चौबीस को हम जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाले हैं छः ओम से भाग करेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारा चार, यानी चार एम्पियर जो है करंट फ्लो करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक परिपथ में किसी जंक्शन पर धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य है। ठीक है, ये किरचॉफ का पहला नियम होता है। किसी बंद परिपथ में परिपथ के प्रत्येक भाग के प्रतिरोध और धारा का गुना का बीजगणितीय योग परिपथ में कुल विद्युत वाहक बलों के बराबर होता है। ये किरचॉफ का दूसरा नियम है। इनको कहते हैं, ऑप्शन दिया गया है लाप्लास का नियम, किरचॉफ का नियम, फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का नियम और डी दिया है कूलाम का नियम। तो इनको क्या कहते हैं, किरचॉफ का नियम। ठीक है, ये दोनों क्या है, किरचॉफ का पहला नियम और दूसरा नियम है। किरचॉफ का जो पहला नियम है, जो धारा वाला, वो किस पे आधारित होता है, वो होता है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, और दूसरा नियम जो है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्हीट स्टोन ब्रिज में ब्रिज को संतुलित कहा जाएगा, मतलब बैलेंस कहा जाएगा, जब प्रतिरोधों का अनुपात होता है। ठीक है, तो देखिए जब प्रतिरोधों का अनुपात कब होगा, व्हीट स्टोन बैलेंस होगा, जब होता कब है, जब P बाई क्यू बराबर आर बाई एस होता है। तो देखिए ये ऑप्शन में पहला ही दिया है P बाई क्यू बराबर आर बाई एस। ठीक है, और कोई भी ऑप्शन जो है सही नहीं है। ठीक है, तो इसका क्या होता है, जब व्हीट स्टोन ब्रिज में जब ब्रिज बैलेंस होता है तो उसमें जो है P बाई क्यू बराबर आर बाई एस होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक संतुलित व्हीट स्टोन ब्रिज के लिए x का मान क्या होगा। तो हमने बताया हुआ है जब ब्रिज संतुलित होता है तो उसमें क्या होता है, P बाई क्यू बराबर आर बाई एस होता है। P की वैल्यू दे रखी है अस्सी और Q की वैल्यू दे रखी है चालीस, और इधर बराबर में x रखेंगे x बटा चार, तो हमारा वैल्यू जो निकल करके आएगा अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आठ ओम, यानी जो x की वैल्यू है वो क्या आएगी, आठ ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बराबर कैपेसिटी वाले चार कैपेसिटर की कैपेसिटी क्या होगी जब वे सीरीज में जुड़े हों? तो देखिए, रेजिस्टेंस अगर सीरीज में जुड़ा होता है तो हम डायरेक्ट जोड़ देते हैं, लेकिन जब कैपेसिटर सीरीज में जुड़ता है तो हम उसको डायरेक्ट नहीं जोड़ते हैं, इन्वर्स करके जोड़ते हैं। ठीक है, तो इसमें पूछा गया है बराबर कैपेसिटी के, चूँकि कैपेसिटी बराबर है और कितने कैपेसिटर जुड़े हुए हैं, चार, तो बस उसको चार से डिवाइड कर देना है, यानी सी बाई फोर हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समांतर क्रम में जुड़े चार कैपेसिटरों की कैपेसिटी क्या होगी यदि प्रत्येक की कैपेसिटी सी है? तो हम जानते हैं कैपेसिटर जब समांतर में जुड़ा होता है तो उनको डायरेक्ट जोड़ देते हैं, मतलब C one plus C two plus C three ऐसे dot dot and so on. ठीक है, तो इसमें जो कि बराबर है चारों कैपेसिटर, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, फोर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 18 माइक्रोफैरेड, 16 माइक्रोफैरेड, 42 माइक्रोफैरेड और 74 माइक्रोफैरेड के चार कैपेसिटरों समांतर क्रम में जुड़े हों तो परिणामी कैपेसिटी क्या होगी? तो देखिए, इसको समांतर में जुड़ा हुआ है, यानी इसको हमको डायरेक्ट जोड़ देना है। तो देखिए 18 माइक्रोफैरेड में अगर 42 माइक्रोफैरेड जोड़ेंगे तो यह आ जाएगा 60, और 60 है और 16 और 74 को जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा 90, और 90 और 60 को जोड़ेंगे आ जाएगा एक डेढ़ सौ। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, डी वाला, डेढ़ सौ माइक्रोफैरेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 36 माइक्रोफैरेड और 14 माइक्रोफैरेड कैपेसिटी के कैपेसिटरों को समांतर में जुड़े होने पर कुल कैपेसिटी क्या होगी? तो इसको समांतर में डायरेक्ट जोड़ देते हैं, मतलब 36 और 14 क्या हो जाएगा, 50 माइक्रोफैरेड। हमारा आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार ओम चार चार माइक्रोफैरेड के कैपेसिटी के तीन कैपेसिटरों को श्रेणी क्रम में जुड़े होने पर कुल कैपेसिटी क्या होगी? ठीक है, चार चार माइक्रोफैरेड के हैं कैप, कैपेसिटर और तीन कैपेसिटर हैं। तो हम बताए हैं जब सीरीज में जुड़ते हैं तो इन्वर्स होके जुड़ता है। तो अगर इसको हम डायरेक्ट निकालना चाहें, चूँकि कैपेसिटी दोनों की बराबर है कैपेसिटी तीनों की, तो तीन कैपेसिटर हैं तो चार बटे तीन हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला, चार बटे तीन माइक्रोफैरेड। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।